कल पंजाब के नए मुख्यमंत्री के तौर पर भगवंत मान शपथ लेने जा रहे हैं। किस तरह का कार्यक्रम रहेगा, इस बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ पार्टी नेता Harpal Singh Cheema जी हैं। सर, कल जो शपथ ग्रहण का कार्यक्रम होने जा रहा है, किस तरीके से रहेगा, क्या चीज़ें रहने वाली हैं, किसको हमने आमंत्रण भेजा है, किसको नहीं भेजा
देखिए, कल शहीद आजम भगत सिंह के गांव खटकड़ कला में एक बहुत शानदार समागम होने जा रहा है। वहाँ पे सरदार भगवंत सिंह मान जी पंजाब के होने वाले अगले नेक्स्ट मुख्यमंत्री की शपथ लेंगे और शानदार समागम होगा। पूरे पंजाब के लोगों को हमने आमंत्रित किया है। तीन करोड़ लोग पंजाब के कल शपथ लेंगे। अकेले भगवंत मान नहीं, पूरे तीन करोड़ लोग शपथ लेंगे और पंजाब को एक सुनहरा पंजाब, एक रंगला पंजाब बनाने का संकल्प लिया जाएगा और कल से मैं समझता हूँ पंजाब सरकार एक्शन में आएगी।
सर, उम्मीद तो ये भी जताई जा रही थी कि किसी दूसरे पार्टी के बड़े नेता को शायद आप आमंत्रित करें, किसी मुख्यमंत्री को आमंत्रित करें, लेकिन शायद किसी को आपने बुलाया ही नहीं इस बार।
देखिए, बिल्कुल ये मान साहब का प्रेरोगेटिव है, ये पार्टी की नेशनल प्रेसिडेंट का, नेशनल एग्जीक्यूटिव का प्रेसिडेंट है, किसको बुलाना है किसको नहीं बुलाना उनका डिसीजन है। पर लेकिन मैं जितना मेरे को पता है कि मान साहब कल शपथ ले रहे हैं और बड़ा अच्छा समागम होगा और सभी लोग पंजाब के लोग बड़े उतावले हैं और पंजाब में खटखड़ कला आ रहे
चलिए, भगवंत मान का तो सर पता है कब शपथ ले रहे हैं, बाकी लोग कब शपथ लेंगे, मंत्रिमंडल कब तय हो जाएगा, इसके बारे में क्या जानकारी है सर?
हैं। देखिए, थोड़े दिन बाद जो मंत्रिमंडल बनेगा उसके लिए भगवंत मान जी ने अपनी सूची तैयार कर दी है। भगवंत मान जी इस पर काम कर रहे हैं। हमारे नेशनल प्रेसिडेंट अरविंद केजरीवाल जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री, उनके साथ विचार वटांदरा करके, सलाह मशवरा करके वो सूची तैयार होगी। उसके बाद जो है जो मंत्री बनेंगे उनको उन्होंने शपथ ग्रहण करना है।
कोई तारीख फिर भी सर कोई तय हो पाएगी कब कब तक ये हो जाएगा?
Within a week, within a week जो हो जाएगा। मैं समझता हूँ कल सोलह तारीख है और नेक्स्ट कपल ऑफ डे में जी पूरा समाप्त हो जाएगा। ठीक हो जाएगा।
कोई विधायकों की मीटिंग होने जा रही है इस बात को लेकर या इस कोई संबंध में?
अभी तक कोई डिसाइड नहीं किया कि कौन से विधायकों की मीटिंग होनी है नहीं होनी है। ये भगवंत मान जी डिसाइड करेंगे किन विधायकों की मीटिंग होनी है या नहीं होनी। ये भगवंत मान जी का प्रेरोगेटिव है।
एक सवाल सर आपसे कि आपका नाम सबसे आगे है मंत्रिमंडल की रेस में अगर बात करें तो आपका उस पर क्या कहना है अगर मंत्री पद आपको मिलता है?
देखिए, मैं तो पहले भी पार्टी का वर्कर था, पहले ही वर्कर बन के लगातार जब पार्टी ने मेरे को लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया पंजाब की विधानसभा में, तब से पूरे पंजाब में घूमा, पंजाब के हर घर में गया, लोगों को पार्टी के साथ जोड़ा। मैं तो पहले ही वर्कर था, आज भी वर्कर हूँ, बतौर वॉलंटियर ही काम करता रहूँगा।
धन्यवाद सर बातचीत के लिए। Harpal Singh Cheema जो ये कह रहे थे कि जल्द ही मंत्रिमंडल भी तय हो जाएगा, शपथ भी हो जाएगा, एक हफ्ते के अंदर ये सारा काम हो जाना है, लेकिन कल फिलहाल भगवंत मान पंजाब के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ले लेंगे। कैमरामैन राजेंद्र सिंह के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news.